कर्क राशि, सप्ताह की शुरुआत में आपके लिए धन लाभ के बड़े अच्छे योग बने हुए हैं। सप्ताह की शुरुआत होगी और आपको धन लाभ की संभावना बन जाएगी। हालांकि मैं कर्क वालों को कहूंगा कि देखिए, स्वास्थ्य आपका अभी पूरी तरह से ठीक नहीं है और मानसिक रूप से भी आप पहले की तुलना में बेहतर तो हुए हैं, लेकिन पूरी तरह से अभी भी बेहतर नहीं है। इसलिए अपने स्वास्थ्य का और अपनी मानसिक स्थिति का अभी भी ध्यान रखिएगा। अगर आप इस सप्ताह में प्रयास करते हैं तो आपके करियर संबंधी जो रुके हुए काम हैं वो निश्चित रूप से इस सप्ताह में पूरे होंगे। इस सप्ताह में आपको सफलता जरूर मिलेगी। इस सप्ताह परिवार के कार्यों में आपकी काफी ज्यादा व्यस्तता दिखाई दे रही है। इस सप्ताह परिवार के कार्यों में आप काफी ज्यादा व्यस्त बने रहेंगे। तो देखिए, कर्क राशि वाले मुख्यतः अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे, मुख्यतः अपनी मानसिक स्थिति का ध्यान रखेंगे, लेकिन परिवार में उनकी व्यस्तता बनी रहेगी। और सप्ताह के अंत में आपको दूर के स्थान से कोई लाभ हो सकता है, इसकी संभावना भी आपके लिए दिखाई दे रही है। तो मैं कर्क राशि वालों को यह जरूर कहूंगा कि देखिए, अपने मन और स्वास्थ्य का ध्यान दीजिए, लेकिन करियर के लिए पूरा प्रयास करिए, पूरा एफर्ट करिए। अगर आप करियर के लिए पूरा प्रयास करेंगे, पूरा एफर्ट करेंगे, तो यह सप्ताह आपके लिए शुभ होगा। सप्ताह के अंत में दूर स्थान से कोई लाभ हो सकता है। सप्ताह के अंत में विदेश से या दूर स्थान से कोई शुभ सूचना मिल सकती है, कोई फायदा हो सकता है, ऐसी संभावना बन रही है। इस सप्ताह शनिवार का दिन आपके लिए सबसे ज्यादा उत्तम होगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप शनिवार के दिन करें तो उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी।